सर्दी का महीना आ चुका है और अब अगेती खेती करने का भी टाइम जा चुका है। लेकिन ऐसे में अभी जो किसान अगेती खेती नहीं कर पाए हैं, वो पिछेती भी खेती कर सकते हैं, क्योंकि अभी भी वक्त मौजूद है। ऐसे में हमें कौन सी खेती करनी चाहिए? तो ज़्यादा किसान भाइयों, आज के डेट में अगर आपको अच्छा खासा मुनाफा लेना है, डबल मुनाफा लेना है, तो आप फूल गोभी और पत्ता गोभी की खेती ज़रूर करें। किसान भाइयों, फूल गोभी पत्ता गोभी की खेती मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि आज की डेट में ठंडी के मौसम में बहुत सारे लोग और बहुत सारे पूरे इंडिया में हमारे अधिक से अधिक लोग पत्ता गोभी फूल गोभी को ज़्यादा पसंद करते हैं, अधिकतर फूल गोभी को ज़्यादा पसंद करते हैं और पत्ता गोभी की मांग मार्केट में अधिक होती है। इस वक्त अगर आप पत्ता गोभी और फूल गोभी की खेती करते हैं तो कहीं ना कहीं आप अपनी लागत से दोगुना इनकम कर सकते हैं मार्केट में ले जा करके। इसलिए किसान भाइयों, मैं कह रहा हूँ कि आप लोग पत्ता गोभी फूल गोभी खेती जरूर करें, क्योंकि हमें पत्ता गोभी फूल गोभी की खेती करने का मकसद ये है कि अभी शादी का सीजन अगले महीने से शुरू होने वाला है, जिसमें पत्ता गोभी फूल गोभी की मांग बहुत ज़्यादा हो जाएगी और वहाँ तक कभी अभी भी मार्केट में फूल की कीमत साठ रुपये अस्सी रुपये किलो मिल रही है। कई जगह मार्केट में आने दिनों में आपको इसकी अच्छी कीमत देखने को मिलेगी पत्ता गोभी और फूल गोभी की। इसलिए आप पत्ता गोभी फूल गोभी खेती बेहिचक होकर के कीजिए, आपको अच्छा मुनाफा होने वाला है। साथ में अगेती प्याज की खेती बहुत ही सरल है। अभी सर्दी का मौसम आ चुका है और प्याज का लगाने का भी टाइम आ चुका है, इसलिए आप अगेती प्याज की खेती करके अच्छा खासा मुनाफा करते हैं। अब मुनाफा कैसे कमाना है ये भी मैं आपको क्लियर कर देता हूँ। अगेती प्याज की खेती के लिए सबसे किसान भाई से पहले अगर आपके पास एक एकड़, दो एकड़, आधा एकड़, एक दो बीघा जमीन है, उसे बारीकी से आप खेतों की अच्छी तरीके से जुताई करवा लीजिए। साथ में आपको गोबर के खाद को डाल देना है, गोबर खाद, मुर्गी कंपोस्ट या फिर बकरी का खाद डाल देना है। डालने के बाद उसे रोटावेटर से अच्छे तरीके से मिक्स करवा दीजिएगा। जितनी अच्छी गहराई रहेगी उतनी अच्छी क्यारियाँ बनेंगी। और इसके बाद आपको अच्छे अच्छे अच्छी बीज की क्वालिटी का चुनाव करना है और जा करके बीजों को ठहरा देना है। जब भी बीज तैयार हो जाएंगे तो आपको क्यारियों के हिसाब से प्याज लगाना है। लाल गुलाल प्याज बहुत ही पहाड़ी प्याज अच्छे तरीके से बैठती है और स्टार्टिंग में इसका भाव मार्केट में बहुत ही ज़्यादा चढ़ा होता है और अच्छा खासा मुनाफा भी होता है अगेती प्याज लगा करके। तो किसान भाई अगेती प्याज की खेती कर सकते हैं, बहुत ही फ़ायदा होने वाला है अगेती प्याज की खेती करके। बहुत सारे किसान भाई अगेती प्याज की खेती कर भी रहे हैं और बहुत सारे किसान भाई अगेती प्याज की खेती के लिए लगा भी दिए हैं। अगर आपने अभी तक नहीं लगाया तो जल्द से जल्द लगाइए। अगेती प्याज की खेती अच्छा खासा मुनाफा होने वाला है।